Hello friend, dev online help में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, M P B Ed, B P Ed, M Ed, B A B Ed और बी एस सी बी एड, इन सभी कोर्सेज़ के जो एडमिशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। तो अब आपको इन कोर्सेज़ के लिए रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग कैसे और कहां से करना है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन बटन है उसे भी ऑल प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारी सभी आने वाली लेटेस्ट वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बीएड का फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको आना है गूगल पर और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा M P online dot G O V dot in. तो आप इसे सर्च कर लीजिए। सर्च करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से यहाँ पर एमपी ऑनलाइन की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर ओपन होकर आ जाएगी। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा काउंसलिंग। इस काउंसलिंग वाले ऑप्शन पर जो है आपको क्लिक कर देना है यहाँ पर। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार से यहाँ पर न्यू इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा नीचे स्क्रॉल करने पर उच्च शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से यहाँ पर न्यू टैब ओपन होकर आ जाएगी। अब आपको देख सकते हैं यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, यूजी पीजी एडमिशन, इसके बाद रिक्वायरमेंट और यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन रहेगा एनसीटी कोर्सेज काउंसलिंग। इस पहले वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी और आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार से एक न्यू इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, देख सकते हैं B Ed, B P Ed, M Ed, इसके अलावा बीएड और एमएड। तो ये सभी जो यूजी के ऊपर के कोर्स हैं उन सभी के लिए यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर फर्स्ट वाली लिंक पर क्लिक करना होगा। और जो भी इंटरमीडिएट पास कर चुके हैं यानी कि ट्वेल्थ पास कर चुके हैं तो वो बीए बीएड या फिर बीएससी बीएड के लिए या फिर बीएलएड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उनके लिए ये सेकंड लिंक यहाँ पर देखने को मिल जाएगी अप्लाई की। और यदि आप अपनी रिसिप्ट निकालना चाहते हैं, पेड अनपेड, यदि पेमेंट होने के बाद रसीद निकालना चाहते हैं या फिर पहले निकालना चाहते हैं बिना पेमेंट की हुई रसीद, तो आप यहाँ से निकाल पाएंगे एप्लीकेशन नंबर के माध्यम से।
तो आप देख सकते हैं इन सभी कोर्सेज के जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। इनमें से आप B B A B Ed, B Ed, B L Ed किसी भी कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं जिसमें भी आप इंटरेस्टेड हैं। और यदि आप यहाँ से रूल बुक यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, कोई भी डी एड या बी एड के चक्कर में आप, मतलब कि यदि आप बी एड के संबंध में कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप यहाँ से इस रूल बुक को डाउनलोड कर सकते हैं और इससे सारी इंफॉर्मेशन आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद जो है आप फॉर्म के लिए अप्लाई करें। तो अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर देख सकते हैं पहली वाली आपको जो लिंक दिखाई दे रही है इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर अप्लाई पर बी एड, तो अभी हम बी एड के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से यहाँ पर देख सकते हैं आप पूरा यहाँ पर फॉर्म खुलकर आ जाएगा। अब आपको इसे फिल करना होगा। तो इसमें आप देख सकते हैं आवेदन पत्र के भुगतान के पश्चात अनिवार्य रूप से निर्धारित समय अवधि में चॉइस फिलिंग कर हेल्प सेंटर से दस्तावेज वेरीफाई करवाएं, अन्यथा आप काउंसलिंग प्रक्रिया से वंचित रह जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर दूसरे नंबर पर पॉइंट लिखा हुआ है, कृपया नियम पुस्तक पुस्तिका के नियमों का पूर्ण अध्ययन करने के उपरांत ही आवेदन पत्र भरें। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एकीकृत तीन वर्षीय कार्यक्रमों के प्रथम वर्ष में प्रवेश हेतु काउंसलिंग सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस। तो अब आपको यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं व्यक्तिगत विवरण। तो यहाँ पर कैंडिडेट का नेम डालेंगे जिसके नाम से भी आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप नेम डाल दीजिए स्टूडेंट का। इसके बाद उसका जो भी सरनेम है तो वो आपको इस साइड डाल देना है। तो यहाँ पर हम सरनेम डाल देते हैं। यहाँ आपको फादर्स नेम डाल देना है स्टूडेंट के जो भी फादर्स नेम है। और इस साइड आपको मदर नेम डाल देना है। तो मदर नेम डालने के बाद अब आपको यहाँ पर स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी होगी। तो हम यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट होने के बाद आपको यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा मैरिटल स्टेटस का। तो यदि आप विवाहित हैं यानी कि आप मैरिड हैं तो आप यस कर दीजिए, नहीं तो आप यहाँ से नो कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा। तो यदि आप पुरुष हैं तो इस जो पुरुष पे चेक मार्क कर दीजिए, या फिर महिला है तो यहाँ पर महिला पर जो है चेक मार्क कर दीजिए। अब आपको यहाँ पर क्या आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, तो यदि आप एमपी के डोमिसाइल हैं तो आप यहाँ पर यस कर दीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए। तो अभी हम यहाँ पर यस कर देते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर धर्म का ऑप्शन आएगा, रिलीजन। तो जो भी आपका रिलीजन है आप देख सकते हैं क्रिश्चियन, हिंदू, जैन, मुस्लिम, सिख या फिर अदर्स, तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं।
अब आपको अपनी जो कैटेगरी है वो यहाँ से सिलेक्ट करनी होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अनारक्षित यानी कि जनरल के लिए रहेगा यहाँ पर, इसके बाद एस सी के स्टूडेंट के लिए रहेगा और अनुसूचित जाति सॉरी अनुसूचित जनजाति यानी कि एस टी के स्टूडेंट, और यहाँ पर ओ बी सी अन्य पिछड़ा वर्ग। तो जो भी आपकी कैटेगरी है आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। और यदि आप आर्थिक रूप से कमज़ोर यानी कि ई डब्ल्यू एस के अंतर्गत आते हैं तो आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर ओ बी सी सिलेक्ट कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पर आरक्षण संवर्ग का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पर यदि आप निःशक्त यानी कि कोई विकलांगता है आपके अंदर, या फिर आप भूतपूर्व सैनिक हैं, या फिर विधवा परित्यक्ता हैं, या फिर स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है, तो इनमें से कोई भी आपका वर्ग के अंतर्गत यदि आप आते हैं चारों में से तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। अन्यथा आप जो है किसी वर्ग के अंतर्गत यदि नहीं आते तो आप यहाँ पर कोई नहीं जो है ऑप्शन दिखाई देगा फर्स्ट वाला, इस पर आप क्लिक करके इसे सिलेक्ट कर लीजिए। अब आपको यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता का स्तर जो है यहाँ पर क्लिक करेंगे और देख सकते हैं आप क्या आपने इंजीनियरिंग डिग्री किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपने पोस्ट ग्रेजुएट कर रखा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर ग्रेजुएशन का ऑप्शन भी है, यदि आपका ग्रेजुएशन हो चुका है तब भी आप बीएड कोर्सेज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर हायर सेकेंडरी वाले स्टूडेंट अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ये सिर्फ बीए बीएड या फिर बीएससी बीएड कर पाएंगे। तो अभी हम यहाँ पर ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर जो है निवास का क्षेत्र में ग्रामीण है तो ग्रामीण सेलेक्ट कर लीजिए, और यदि आप शहरी हैं तो शहरी सेलेक्ट कर लीजिए। अब आपको यहाँ पर जो आगे बढ़ाने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर क्लिक करके आप इस फॉर्म को सबमिट कर दीजिए। अब आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा और आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब आपके सामने यहाँ पर कोर्सेज आ चुके हैं। तो यदि आप बीएड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप बीएड सेलेक्ट करेंगे। यदि आप एमएड करना चाहते हैं तो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे इस पर चेक मार्क करके। और यदि आप बीपीएड करना चाहते हैं तो इस पर चेक मार्क कर देंगे। तो इनमें से जो भी कोर्सेज आप करना चाहते हैं तो उस पर आप चेक मार्क कर देंगे, यहाँ पर जो ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो अभी हम बीएड करने वाले हैं तो इस बीएड पर हम यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तो यदि आपने नॉर्मल ग्रेजुएशन किया है तो आपका जो है यहाँ पर पचास परसेंट होना अनिवार्य है। इसके अलावा यदि आपने इंजीनियरिंग के तहत किया है तो आपका जो है पचपन प्रतिशत जो है कम से कम होना अनिवार्य है। अब आपका जो भी नंबर है तो वो आपको यहाँ पर भर देना है ग्रेजुएशन की डिटेल्स। तो यहाँ पर हम अभी भर देते हैं यहाँ पर नंबर।
अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको जो है स्टूडेंट का फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा। तो याद रखिए आपको इस तरीके से अपने फ़ोटो को स्कैन करना है स्टूडेंट को कि उसमें नीचे सिग्नेचर भी आ जाए और ऊपर फ़ोटो भी आ जाए। तो अपलोड इस प्रकार से करना है। तो अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर अपलोड इमेज का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा इस पर आपको क्लिक करके अपलोड करना है। तो चलिए हम यहाँ पर अपलोड इमेज पर क्लिक कर देते हैं। अब आपको यहाँ पर जो चूज़ फाइल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे और जो भी स्टूडेंट का फ़ोटो है वो आप सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओपन कर लेंगे। अब आपको जैसे ही यहाँ पर फ़ोटो आ जाएगा तो आपको यहाँ पर क्रॉप देख सकते हैं, फ़ोटो आ चुका है स्टूडेंट का। तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर लीजिए जितना भी आप कट करना चाहते हैं और इमेज क्रॉप का ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपका जो फ़ोटो है वो इस प्रकार से इस साइड आ जाएगा और आपको यहाँ पर जो सबमिट का बटन दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आ चुका है are you want to submit, क्या आप सबमिट करना चाहते हैं तो इसे ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आप देख सकते हैं नीचे स्टूडेंट का जो फ़ोटो है और सिग्नेचर यहाँ पर आ चुका है। अब आपको यहाँ पर स्टूडेंट का एड्रेस डालना होगा। तो जो भी स्टूडेंट का एड्रेस है वो आप यहाँ पर फिल कर दीजिए। इस साइड आपको यहाँ पर कॉलोनी या फिर मोहल्ला जो भी है वो आप यहाँ पर फिल कर दीजिए। अब आपको यहाँ पर आपका क्षेत्र जो भी है आपका ब्लॉक वो यहाँ पर भर दीजिए और इस साइड भी अपना जो भी ब्लॉक है वो भर दीजिए। इसके बाद अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट जो भी है वो सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अपने एरिया का जो पिन कोड है वो यहाँ पर फिल कर दीजिए। और इसके बाद आपको यहाँ पर एक एक्टिव मोबाइल नंबर देना है जिसपे कि कोई भी ओ टी पी वगैरह आ सके। तो यहाँ पर आपको याद रखिए चालू मोबाइल नंबर देना है जो भी आप यूज करते हैं अपना पर्सनल स्वयं का। तो आप देख सकते हैं कृपया स्वयं का मोबाइल नंबर ही डालें, तो आपको अपना ही मोबाइल नंबर यहाँ पर एक देना होगा। इसके बाद आपको जो भी स्टूडेंट का ईमेल आईडी है वो आप यहाँ पर भर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जीमेल आईडी भरने के बाद आपको जो है यहाँ पर चेक मार्क करेंगे और यहाँ पर जो है आगे बढ़ाएं, यानी यहाँ से आप सबमिट करेंगे। तो मैं यहाँ पर एक मोबाइल नंबर डाल के और यहाँ पर चेक मार्क करके और इसे सबमिट कर देता हूँ।
तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपके सामने इस प्रकार से स्टूडेंट की पूरी डिटेल्स आ जाएगी। अब आपको देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है भुगतान नहीं है। तो अब आप यहाँ से अपनी पूरी डिटेल्स चेक कर लीजिए कि यदि आपने कोई भी यहाँ पर गलती तो नहीं की है। ठीक है, यहाँ से चेक कर लीजिए। और यहाँ पर आपको सबसे ऊपर एक स्टूडेंट का जो एप्लीकेशन नंबर जनरेट होकर आ जाएगा, आवेदन क्रमांक, तो इसे ज़रूर आप कॉपी कर लीजिए। ठीक है, इसे कॉपी कर लीजिए क्योंकि यदि आपका पेमेंट फेल्ड हो जाता है या कोई भी इशू होता है तो आप इससे एप्लीकेशन नंबर के माध्यम से अपना रिप्रिंट निकाल सकते हैं या फिर आप जो है कंप्लेन कर सकते हैं अपना रिफंड के लिए। ठीक है, तो इस एप्लीकेशन नंबर को कॉपी कर लीजिए या फिर आप चाहें तो यहाँ पर नीचे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, प्रिंट का और प्रोसीड टू पेमेंट का। तो आप चाहें तो यहाँ पर इसे प्रिंट पर क्लिक करके इसे प्रिंट इस प्रिंट आउट को जो है सेव कर लीजिए। तो जैसे कि चलिए हम इसे सेव कर लेते हैं। तो यहाँ सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं पी डी एफ हमारी यहाँ पर सेव हो जाएगी। तो सेव होने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड टू पेमेंट का जो ऑप्शन दिखाई देगा। अब आपको जो है पेमेंट करना होगा, तो इस पर आप क्लिक कीजिए प्रोसीड टू पेमेंट पर। इसके बाद यहाँ पर I have यहाँ पर जो ऑल इंस्ट्रक्शन है वो हमने यहाँ पर पढ़ ली है। इसके लिए कंफर्म करने के लिए आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से जो पेमेंट डिटेल है वो यहाँ पर खुल जाएगी। तो आप यदि एमपी ऑनलाइन के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कियोस्क सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर यूज़र आईडी डालेंगे, कियोस्क का पासवर्ड डालेंगे और जो भी यहाँ पर आपको कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है जैसे नौ प्लस एक, तो आपको यहाँ पर टोटल दस यहाँ पर फिल करके और प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका जो पेमेंट है वो आपके एमपी ऑनलाइन से जो है कट जाएगा। और यदि आप जो है डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर सिटीजन सेलेक्ट करना होगा। सिटीजन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा। इसके बाद आप देख सकते हैं नेट बैंकिंग का ऑप्शन आ चुका है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा, I am P S के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं, यू पी आई का ऑप्शन मिल जाएगा और वॉलेट का। तो अभी हम यहाँ पर डेबिट क्रेडिट कार्ड जैसे कि सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है सिलेक्ट कर लेंगे। तो आप इनमें से किसी भी मेथड के थ्रू जो है पेमेंट कर सकते हैं। यदि आपके पास पेटीएम का जो है डेबिट कार्ड है तो उसके से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो अभी थोड़ा सा साइट है वो थोड़ा व्यस्त है, इसलिए यहाँ पर प्रॉब्लम्स आ रही है पेमेंट करने में। तो आपको यहाँ पर ओके कर देना है रिफ्रेश करके पेज को।
इसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा पेमेंट के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं पेमेंट आ चुका है ढाई सौ रुपये, यानी दो सौ पचास रुपये आपको पेमेंट करना होगा रजिस्ट्रेशन फीस। और यहाँ पर आप जो है credit card, debit card, net banking या यू पी आई से पेमेंट कर पाएंगे। तो जैसे कि हम डेबिट कार्ड सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर कार्ड नंबर डालेंगे, यहाँ पर एक्सपायरी मंथ, ईयर और सी वी we code डालने के बाद आपको मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा आपके अकाउंट से, उस पर एक ओ टी पी वेरीफाई करना होगा। आपको ओ टी पी आएगा और आपको यहाँ पर सबमिट के लिए ओ टी पी का ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे ही आप ओ टी पी वेरीफाई करेंगे आपके अकाउंट से जो पेमेंट है वो कट जाएगा ढाई सौ रुपये का और आप जो है अपना प्रिंट निकाल पाएंगे। तो फ्रेंड इस प्रकार से आप जो है पहले तो आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। अब बात करते हैं चॉइस फिलिंग की। तो चॉइस फिलिंग आप कैसे करेंगे? तो चॉइस फिलिंग करने के लिए आपको आना है वापस से यहाँ पर गूगल पर और आपको एमपी ऑनलाइन की जो वेबसाइट है उसको आपको ओपन कर लेना है M P online dot G O V dot in और यहाँ पर इस काउंसलिंग पर ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर उच्च शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर प्रवेश प्रक्रिया पर क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे ही आप प्रवेश प्रक्रिया पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वैकेंसी फॉर फर्स्ट राउंड, तो फर्स्ट राउंड की जो वैकेंसी है वो पाँच अगस्त से लेकर बीस अगस्त तक आप चेक कर पाएंगे। तो चेक करने के लिए आपको यहाँ पर जो क्लिक here का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक करके चेक कर पाएंगे। अब यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन दिखाई देगा चॉइस फिलिंग। तो चॉइस फिलिंग तो चॉइस फिलिंग करने के लिए आपको यहाँ पर जो चॉइस फिलिंग देख सकते हैं आप पाँच अगस्त से लेकर दस अगस्त तक आप जो है अपनी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। जो भी कॉलेज है या जो भी कोर्सेज है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर पाएंगे। तो देख सकते हैं चॉइस फिलिंग करने के लिए आपको यहाँ पर, और इसके अलावा आपको रिप्रिंट यदि आप निकालना चाहते हैं अपनी रिसिप्ट की तो यहाँ से आप रिसिप्ट की जो है रिप्रिंट कर सकते हैं चॉइस फिलिंग की। ठीक है, रिसिप्ट यहाँ से निकाल पाएंगे। तो अभी हम यहाँ पर देखिए चॉइस फिलिंग करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक here पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब आपका जो भी एप्लीकेशन नंबर आपने कॉपी किया था वो आप यहाँ पर फिल करेंगे, या फिर आपके जो रजिस्ट्रेशन के टाइम आपको जो एप्लीकेशन नंबर मिला है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। इस साइड अपनी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और यहाँ पर जो कैप्चा कोड आपको शो कर रहा है वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है इस बॉक्स में, और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो अब आपको जो है कॉलेज सर्च करना है और आपको सिलेक्ट करते जाना है चेक मार्क। तो जो भी आप कॉलेज सिलेक्ट करते हैं वो आपका ऐड होता जाएगा। तो जितने भी आप चाहें वो ऐड कर सकते हैं फर्स्ट राउंड के लिए, क्योंकि यहाँ पर मेरिट बेस्ड पर जो है एडमिशन प्रोसेस होने वाली है। तो जितने भी आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं। और यदि आप जो है यहाँ पर क्लिक करेंगे, सबसे पहले अब मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पर प्रवेश प्रक्रिया पर क्लिक करेंगे तो यदि आप फर्स्ट राउंड की वैकेंसी चेक करना चाहते हैं तो इस पर पहले क्लिक here पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आप जो है थोड़ा वेट कर लीजिए और यहाँ पर देख सकते हैं ऑल जो है एमपी लेवल की आपको पूरी डिस्ट्रिक्ट जो लिस्ट है वो यहाँ पर आ जाएगी। कितनी सीट है वो आपको इस साइड दिखाई देगी, किस कॉलेज में कितनी वैकेंसी है वो सब कुछ आप यहाँ से चेक कर पाएंगे। तो यहाँ से भी आप चेक करके जो है वहाँ पर अपना कॉलेज डिटेल और सीट डिटेल से जो है भर पाएंगे कि आप किस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं। इसके अलावा आपको इस साइड इंस्टीट्यूट कोड देखने को मिल जाएगा। और यदि आप अपने ज़िले लेवल की लिस्ट देखना चाहते हैं, आपके ज़िले में कितने कॉलेज हैं और कितनी सीट हैं, तो उसके लिए आपको जो भी यहाँ पर ज़िला है, जैसे भोपाल हम सिलेक्ट कर लेते हैं, तो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो भोपाल की लिस्ट है वो आ चुकी है। तो भोपाल में जितने भी कॉलेज हैं उनकी यहाँ पर नेम आपको शो करेंगे, कॉलेज कोड रहेगा इस साइड। इस साइड आपको वैकेंसी देख सकते हैं, इस कॉलेज में यहाँ पर सौ वैकेंसी यहाँ पर आपको शो कर रही होंगी इस साइड, और इसमें भी सौ, इसमें एक सौ पचास, इसके बाद इसमें एक सौ सॉरी इसमें पचास सीट हैं, इसमें भी पचास हैं। तो इस प्रकार से आप चेक कर पाएंगे। इस साइड आपको कॉलेज का नाम दिखाई देगा, तो जो भी कॉलेज आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो अपने यहाँ पर नेम देखकर सेलेक्ट कर पाएंगे चॉइस फिलिंग में। तो चॉइस फिलिंग में यहाँ पर आप जो है डिटेल्स भरते जाएं कॉलेज की, जितने भी आप ऐड करना चाहते हैं, तो इस प्रकार से। और इसके बाद आपका जो कंफर्म हो जाएगा, इसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर पचास रुपये का जो फीस पेमेंट है चॉइस फिलिंग के लिए वो आपको यहाँ पर पेमेंट करनी होगी। पेमेंट मेथड वही रहेगा, नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड, जिसके भी माध्यम से आप पेमेंट करना चाहते हैं कर पाएंगे। तो फ्रेंड इस प्रकार से जो है आप बीएड कोर्स काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन था। इसके अलावा यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम्स आती है फॉर्म भरने में तो आप हमें जो है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर हमारा इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर भी आप हमें अपनी प्रॉब्लम्स जो है शेयर कर सकते हैं और हम आपको जो भी हेल्प होगी वो आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो फ्रेंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप है उनमें भी शेयर कर दीजिए, जिससे कि आपके दोस्तों तक ये इन्फॉर्मेशन मिल सके और वो भी इस वीडियो को देखकर अपना जो है बीएड का फॉर्म अप्लाई कर सके। तो फ्रेंड यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन बटन है उसे भी ऑल प्रेस कर लीजिए। Thank you friends, मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई अपडेट के साथ। जय हिंद।